दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं डिस्कस करूंगा रशियन ऑथर Leo Tolstoy की एक और शॉर्ट स्टोरी, बड़ी कमाल की शॉर्ट स्टोरी, थ्री क्वेश्चंस, तीन सवाल। दोस्तों, ये स्टोरी जो है बहुत ही कमाल की है, जिसको 1885 में पब्लिश करवाया गया था। बहुत ही कमाल की स्टोरी है, बहुत ही पसंद आने वाली है आपको। शुरू करते हैं।
एक बार एक राजा था, उसके दिमाग में एक आइडिया आया कि वो अपनी लाइफ में कभी फेल नहीं हो सकता अगर उसे तीन सवालों के जवाब पता हो तो। पहला सवाल, किसी भी चीज़ को शुरू करने का सबसे सही टाइम क्या है? दूसरा सवाल, उसे किस इंसान को सुनना चाहिए या कौन से इंसान उसके लिए सबसे ज़रूरी हैं? तीसरा सवाल, सबसे ज़रूरी चीज़ क्या है जो उसे करनी चाहिए? ये तीन सवाल। तो राजा ने अपने मैसेंजर्स को पूरे स्टेट में भेज दिया कि भाई मैं बहुत पैसा दूंगा, तुम बस ये बताओ कि इन तीन सवालों के जवाब क्या हैं। अब बहुत सारे समझदार लोग आए राजा के पास में, लेकिन सब ने अलग-अलग जवाब दिया। पहले सवाल का जवाब जो उन्होंने पूछा था कि सही टाइम क्या है किसी चीज़ को शुरू करने का, तो उन लोगों ने जवाब दिया कि आप एक टाइम टेबल बना लो ना, उस टाइम टेबल को स्ट्रिक्टली फॉलो करो, उससे क्या होगा, आप अपने सारे काम प्रॉपरली टाइम पर कर पाओगे। तो इस चीज़ का भी कुछ लोगों ने तोड़ निकाल दिया कि ये कैसे पॉसिबल है। अब कैसे इंसान पता लगाए कि किसी चीज़ को शुरू करने का सही टाइम क्या है, ये तो पॉसिबल ही नहीं है। अब राजा सबकी बातें सुन रहा था। कुछ लोगों ने एडवाइस दी कि बेकार की चीज़ों में अपना टाइम वेस्ट मत करो, सही टाइम पर काम करो और सही सबसे ज़रूरी काम करो। तो कुछ लोगों ने सलाह दी कि समझदारों की एक काउंसिल बैठा लो, एक ग्रुप बैठा लो, उनसे सलाह लो प्रॉपरली टाइम पर कौन सा काम करें, क्योंकि एक आदमी तो कैसे बताए, एक पूरी टीम रखो अपने पास। लेकिन फिर कुछ लोग बोले कुछ ऐसे काम भी होते हैं जो अर्जेंट करने पड़ते हैं, जिसमें अर्जेंट एक्शंस लेने पड़ते हैं। जैसे अगर तुम्हारे राज्य पर अटैक हो गया तो उस टाइम पर काउंसिल से थोड़ी पूछते बैठेंगे, इतना टाइम वेस्ट थोड़ी करेंगे। तो सॉल्यूशन क्या है? तो ऐसे में कुछ लोग ऐसी बेवकूफ़ी वाली बात करते हैं कि सर ऐसे में तो आपको फ्यूचर में जाकर देखना पड़ेगा कब किसी काम को शुरू करने का सही टाइम है। तो आप ऐसा करो, जादूगरों के पास में जाओ, जादूगर आपको बता देंगे कि किसी चीज़ को शुरू करने का सही टाइम क्या है। अब ये मिले पहले सवाल के जवाब। अब दूसरा सवाल क्या था, मुझे किन किन लोगों को सुनना चाहिए या कौन से लोग मेरे लिए ज़रूरी हैं? तो लोगों ने अपने अपने दिमाग से इसके भी जवाब देना शुरू कर दिए कि आपको अपने एडवाइज़र्स को सुनना चाहिए जो आपको एडवाइस देते हैं, आपके सलाहकार। तो कुछ लोग बोले कि पुजारियों को सुनो, पंडित, प्रीस्ट, धार्मिक लोगों को। तो कुछ लोग बोले कि नहीं, डॉक्टर्स को सुनो, डॉक्टर्स एकदम सही एडवाइस देते हैं। तो कुछ लोग बोले कि सबसे पहले आर्मी, आर्मी हमारी रक्षा करती है तो अपने सोल्जर्स को सुनो। ये सब दूसरे सवाल के जवाब आए। अब तीसरा सवाल क्या था कि मुझे सबसे ज़रूरी काम क्या है जो करना चाहिए। तो लोग बोले साइंस पर काम करो, साइंस कल की ज़रूरत है। तो कुछ लोग बोले कि फाइट करो, लड़ाई करो, फाइटिंग पर ध्यान दो। कुछ लोग बोले रिलीजन और पूजा पाठ पर ध्यान दो। तो ये तीनों सवालों के जवाब आए। अब उसके तीनों सवालों के जवाब अलग अलग आए थे। राजा किसी भी सवाल से सेटिस्फाई नहीं हुआ, तो इनाम देने की तो बात ही नहीं होती। बजाय इसके उसको इन्हीं लोगों में से पता चला कि जंगल में एक साधु बाबा रहते हैं जो अपनी समझदारी के लिए बहुत जाने जाते हैं। वो शायद आपके सवालों के जवाब दे सकें। लेकिन प्रॉब्लम यहाँ पर यह है सर कि वो जंगल में रहते हैं और वहीं रहना पसंद करते हैं, तो वो तो यहाँ आएंगे नहीं आपके सवालों के जवाब देने के लिए, आपको वहाँ खुद उनके पास जाना पड़ेगा जंगल में। और दूसरी बात ये कि उन साधु बाबा जी ने अपनी ज़िंदगी में कभी ना तो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी चीज़ें देखी है, ना एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी लोगों को। तो राजा जी समझ गए, उन्होंने डाल लिए भाई सीधे साधे कपड़े बदन पर और गए बाबा जी के आश्रम में। अंदर जाने से पहले उन्होंने अपना घोड़ा और बॉडीगार्ड दोनों बाहर छोड़ दिए और अकेले गए अंदर। तो अंदर जाके उन्होंने देखा कि बाबा जी अपनी झोपड़ी के सामने गड्ढा खोद रहे थे। गड्ढा नहीं खोद रहे थे, एक्चुअली खुदाई कर रहे थे, शायद कुछ बोने के लिए। तो राजा जी को उन्होंने देखा, राजा जी को प्रणाम किया, उन्होंने भी किया और वापस बाबा जी अपनी खुदाई में लग गए। अब बाबा जी बहुत ही कमज़ोर और बूढ़े थे, काम करते करते वो बहुत ज़ोर ज़ोर से सांसें भर रहे थे, हाँफ रहे थे। तो राजा जी बाबा जी के पास में गए और डायरेक्टली उन्होंने बाबा जी से अपने सवाल पूछ डाले कि मैं आपकी समझदारी की तारीफ़ सुनकर यहाँ पर आया हूँ, प्लीज़ मेरे तीन क्वेश्चंस का जवाब दीजिए। पहला, किसी चीज़ को शुरू करने का सही टाइम क्या है, कैसे पता चले? दूसरा, किन लोगों को मुझे सुनना चाहिए, कौन से लोग मेरे लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी हैं, किन लोगों की मुझे सबसे ज़्यादा ज़रूरत है? और तीसरा सवाल, सबसे ज़रूरी काम क्या है जो मुझे करना चाहिए? बाबा जी राजा जी की सारी बात सुन रहे थे लेकिन बोले कुछ नहीं, अपने खुदाई में लगे रहे। खुदाई करते करते वो बहुत थक गए थे। तो राजा बहुत ही अच्छे आदमी थे, उन्होंने कहा कि आप मुझे अपना फावड़ा दीजिए, मैं काम करता हूँ आपकी जगह। शुक्रिया, बाबा जी बोले और अपना फावड़ा उनको पकड़ा दिया। वो ज़मीन पर बैठ गए और राजा ने खोदना शुरू किया। वो खोदते गए खोदते गए, थोड़ी देर बाद रुककर वो अपने सवाल को वापस रिपीट करते हैं बाबा जी के सामने, लेकिन बाबा जी ने इस बार भी कोई जवाब नहीं दिया। राजा को भी ये बात बुरी नहीं लगी कि समझदार लोग ऐसे ही होते हैं। वो अंगड़ाई लेकर फिर से अपना काम करना शुरू कर दिए। तो बाबा जी बोले, ला बेटा, अब तू बहुत थक गया होगा, मुझे करने दे, तू रेस्ट कर ले। लेकिन राजा जी ने मना कर दिया कि मैं खुद ही खुदाई करूँगा। काम करते करते एक घंटा गुजर गया, फिर दो घंटे गुजर गए, फिर और घंटे गुजर गए। सूरज डूबने का टाइम आ गया था आखिर में। तो राजा ने अपना फावड़ा रखा और बोले, मैं आप जैसे समझदार के पास आया था अपने सवालों के जवाब जानने। अगर आप मुझे जवाब नहीं दे सकते तो बता दीजिए, मैं चला जाऊंगा वापस।
लेकिन उसी वक्त क्या हुआ, एक दाढ़ी वाला आदमी राजा की तरफ भागता हुआ अंदर आया। उसी आश्रम में उसके पेट पर उसके हाथ रखे हुए थे, खून निकल रहा था। वो राजा के पास पहुंचा, राजा के हाथों में वो बेहोश हो गया और गिर पड़ा। बाबा जी और राजा ने मिलकर उस आदमी के कपड़े उतारे और देखा कि उसके पेट पर बड़ा सा घाव था। राजा ने उसको धोया उस घाव को और रुमाल से उस घाव को कवर कर दिया, लेकिन खून बहना बंद नहीं हो रहा था। राजा भी अड़ा हुआ कि इसका खून तो बंद करके रहूँगा। वो घाव की सफाई करता रहा करता रहा जब तक कि खून बहना बंद नहीं हो जाता ढंग से। जब वो आदमी थोड़ा ठीक फील करने लगा तो उसने पीने के लिए कुछ मांगा। राजा ने उसे फ्रेश वाटर ला कर दिया। अब सूरज पूरी तरह से ढल गया था, रात आ गई थी, ठंडी हवा चल रही थी। तो राजा जी ने बाबा के साथ मिलकर उस आदमी को झोपड़ी के अंदर रखा, बिस्तर पर सुलाया और उस आदमी ने आंखें बंद कर ली और चुपचाप सो गया। अब राजा भी पूरा दिन काम करके थक गया था, तो वो भी ज़मीन पर लेट गए और सो गए। अब सुबह जब आँख खुली तो राजा हैरान कि ये मैं कहाँ हूँ। वो देखने लगा ऐसे इधर उधर कि कहाँ आ गया। फिर उसे याद आया कि मैं तो बाबा की झोंपड़ी में हूँ, यहीं सो गया था रात को। मुझे माफ़ कर दीजिए। ये आवाज़ कहाँ से आई? वो दाढ़ी वाला आदमी राजा के पास ही बैठा था, उसके जागने का वेट कर रहा था। लेकिन मैं तो तुमको जानता भी नहीं, तुम मुझसे माफ़ी क्यों मांग रहे हो? राजा ने उससे पूछा। आप मुझे नहीं जानते, लेकिन मैं आपको जानता हूँ। दरअसल मैं आपका दुश्मन था, आपसे बदला लेने आया था, क्योंकि मेरे भाई को आपने डेथ सेंटेंस सुना दिया था और मेरी प्रॉपर्टी भी जब्त कर ली थी। मुझे पता चला कि आप यहाँ बाबा के आश्रम में आ रहे हो और अकेले आ रहे हो, तो मैंने आपको यहीं मारने का प्लान बनाया था। आपका बाहर वेट कर रहा था झाड़ियों में चुप कर, लेकिन जब आप बहुत देर तक आए नहीं, पूरा दिन गुजर गया, मैं छुपता छुपता थक गया। जब बाहर निकला तो आपके बॉडीगार्ड ने मुझे देख लिया और मारकर घायल कर दिया। मैं उससे बचकर अंदर आया। उस वक्त मैं बहुत बुरी हालत में था, शायद मर भी जाता। उस वक्त आपने मेरे ज़ख्मों को ठीक किया। मैंने आपको मारना चाहा और आपने मेरी जान बचाई। मैं आपको मारने ज़रूर आया था, लेकिन अब ये मेरी ज़िंदगी आपकी है। मैं आपका फेथफुल सर्वेंट बनकर रहूँगा। मेरे बच्चे भी ऐसा ही करेंगे, मुझे माफ़ कर दीजिए बस। थोड़ी देर तो राजा जी उस आदमी को देखते रहे, उसकी बात सुनते रहे। फिर वो बड़े खुश हुए कि उनका दुश्मन उनका दोस्त बन गया। तो उस आदमी से उन्होंने प्रॉमिस किया कि मैं तुम्हारे जख्मों को ठीक करने के लिए बढ़िया डॉक्टर्स भेजूंगा और तुम्हारी जो प्रॉपर्टी है उसको मैं वापस लौटा दूंगा। अब उस घायल आदमी को गुड बाय कहकर राजा जी झोंपड़ी से बाहर आए और बाहर आने से पहले वो बाबा जी को यहाँ वहाँ ढूंढने लगे और जाने से पहले एक आखिरी बार वो बाबा जी से वो सवाल फिर से पूछना चाहते थे, शायद इस बार बाबा जी उनके सवालों के जवाब दे दें। तो बाबा जी तो घुटनों पर बैठे कल अपनी खुदाई की हुई जगहों पर बीज बो रहे थे। राजा जी उनके पास जाकर बोले, बाबा जी मैं जा रहा हूँ, लेकिन एक आखिरी बार एक उम्मीद कर रहा हूँ कि आप मेरे सवालों के जवाब देंगे। बाबा जी बोले, लेकिन तुम्हें तो अपने जवाब पहले ही मिल चुके हैं बेटा।
जवाब मिल गए? क्या मतलब, आपने तो अभी तक दिए नहीं। तो बाबा जी बोले कि तुमने देखा नहीं कि अगर तुम कल मेरे पास मेरे इस कमज़ोर शरीर पर दया दिखाकर मेरे लिए खुदाई ना करते तो तुम यहाँ से चले जाते, वो आदमी तुम पर अटैक करके तुमको मार देता। लेकिन तुमने ऐसा नहीं किया। उस वक्त तुमने मेरे साथ रहना सही समझा। जो ज़रूरी टाइम तुम्हारे लिए उस वक्त था वो था जब तुम खुदाई कर रहे थे। सबसे इम्पॉर्टेंट टाइम था वो, और सबसे इम्पॉर्टेंट इंसान उस वक्त मैं तुम्हारे लिए था जिसके लिए तुम काम कर रहे थे। सबसे ज़रूरी काम वो था जो तुम मेरे लिए कर रहे थे उस वक्त, ठीक है। वैसे ही उसके बाद जब वो आदमी तुम्हारे पास भागकर अंदर आया तो उस वक्त तुमने अपना मोस्ट इम्पॉर्टेंट टाइम उस घायल की सेवा करने में लगाया। अगर तुम ऐसा ना करते तो शायद वो आदमी तुम्हें अपना सच बताए बिना ही मर जाता, तुम्हारे साथ समझौता किए बिना ही मर जाता। और उस वक्त तुम्हारे लिए मोस्ट इम्पॉर्टेंट इंसान वो था जिसके लिए तुम ये सब कर रहे थे। मोस्ट इम्पॉर्टेंट काम था उसकी सेवा करना। तो याद रखो, तुम्हारे लिए सबसे इम्पॉर्टेंट टाइम जो है वो है आज, प्रेजेंट जो चल रहा है, क्योंकि यही वो टाइम है, प्रेजेंट ही वो टाइम है जिसमें तुम्हारे पास कुछ करने की पावर होती है कि तुम कुछ भी कर सकते हो। वो पावर तुम्हें पास्ट में नहीं मिलती, वो पावर तुम्हें फ्यूचर में नहीं मिलती, प्रेजेंट में मिलती है। तो प्रेजेंट ही सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट टाइम है कुछ भी करने का। दूसरा सवाल, सबसे ज़रूरी इंसान कौन सा है? सबसे ज़रूरी इंसान वो है जो उस वक्त प्रेजेंट में तुम्हारे साथ में है, चाहे वो तुम्हारे माँ बाप हों, भाई बहन हो, टीचर्स हों, कोई भी हो। क्योंकि कोई भी नहीं जानता कि फ्यूचर में क्या होने वाला है। पाँच मिनट बाद ही तुम गुजर जाओ, कोई नहीं जानता फिर किसी से मिल भी पाओगे या नहीं। तो उस वक्त प्रेजेंट में जो तुम्हारे साथ है उसके साथ अपना टाइम एंजॉय करो, वही तुम्हारे लिए सबसे इंपॉर्टेंट है। तीसरे सवाल का जवाब तो बहुत ही सिंपल है। सबसे ज़रूरी काम क्या है? अच्छा काम जो तुमने किया उस वक्त उस इंसान की जान बचाकर। यही वो एक पर्पस है जिसके लिए हम इस दुनिया में मौजूद हैं।